हलो स्टुडेंट्स आफ ग्लास ब्लस टू बायलोजी स्टुडेंट्स आपको अब तक के 6 चैप्टर्स क्लियर हो गए होंगे अगर आपको किसी भी टॉपिक में कोई डाउट है तो आप मुझे कॉमेंट सेक्षन में लिखके बता भी सकते हैं स्टुडेंट्स आज हम एक नया चैप्टर पढ़ेंगे जो बहुत ही इंट्रेस्टिंग है और इस चैप्टर का नाम है इवल्यूशन तो सबसे बहले हमें इस टर्म को समझना ज़रूरी है कि ये इवल्यूशन होता क्या है स्टुडेंट्स इवल्यूशन होता है मोडिफिकेशन चेंज जो कि जेनरेशन टू जेनरेशन आता चला जाता है means कि कोई भी पूरवज है जैसे कि अगर हम इसका एक्जाम्पल ले तो हम सब को पता है कि human being किस से arise हुआ है human being के पूरवज कुन थे एपस थे ठीक है उसके बाद modifications होते चले गए changes आते चले गए better one better one better one और आज हम example हैं जीते जाकते evolution के but ये evolution continuous रहते हैं ऐसा नहीं है कि एक point पे आके ये खतम हो जाते है evolutionary process successive generations में चलती चले जाती है एक बड़ा simple सा example लोगी मैं evolution का students I hope कि आप सबने एक game खिला होगा आप enjoy भी करते होगे उसको बोलते है Chinese whispering game मतलब कि कान में कुछ फुस फुस आना like आप बहुत सारे बच्चे खड़े हो four five students line में खड़े हो और एक पहले वाला जो बच्चा है उसने दूसरे बच्चे के कान में फुस फुस आया कि I want a black car तो दूसरे बच्चे ने तीसरे बच्चे को सुना he want a black cat फिर उसके बाद तीसरे बच्चे को सुना he is a black cat इस तरीके से जो चीजे हैं वो modify होती चली गई evolute होती चली गई change होती चली गई और जो last one वाला बच्चा था जो fifth और sixth position पे बच्चा था उसको सुना I want to eat mango it's a fun मतलब बिल्कुल वो चीज mango का car का कहीं कोई relation ही नहीं है बट ऐसा होता है human life में भी ऐसा होता है कि हम किसी को कोई बात कह रहे हैं और वो जो third person को जाके बताता है उस चीज को वो वो चीज होती ही नहीं है उसका way बिल्कुल change हो जाता है तो वैसे ही evolution है students evolution evolution का मतलब मैं आपको already बता चुकी हूँ evolution है life forms की study on earth जो earth पे हम life forms की study कर रहे हैं that is known as evolution उसके बाद students ये paragraph जो है first paragraph that's not so much important हम directly जो paragraph पे आएंगे important paragraph पे आएंगे that is origin of life की life का origin कैसे हुआ कहां से हुआ बहुत ही interesting topic है आप बचपन से सोचते होगे की हम है earth पे ये earth कहां से आई बहुत सारे बचों के mind में ये question आता है तो आज हमें interesting questions का answer brief में और बिल्कुल सटीक मिलेगा सबसे पहले तो जैसे हम लोग रात को अगर sky की तरफ देखते हैं तो फिर हम लोगों को लगता है कि हम past में चले गए हैं यहाँ पे NCRT थोड़े से philosopher होगी या NCRT वाले तो यहाँ पे जो main point है जो exam में आता है वो students यह है stiller distance stiller distance like अगर हम छट पे खड़े हैं या हम कहीं पे भी खड़े हैं और हम तारों की तरफ देखते हैं हम stars की तरफ देखते हैं तो हमारी ice से और star तक के बीच की distance is known as stiller distance और इस distance को light years में measure किया जाता है मतलब कि यह distance जो है जिस rate से light चलती है light की movement होती है वो इसकी unit है वैसे इसको measure किया जाता है और light की speed जो होती है वो होती है 3 into 10 raise to power 8 meter per second उसके बाद student हम चलते हैं आगे की तरफ यहां पर दिखाया हुआ है कि जब हम कोई चीज अपने चारों तरफ अभी देखते हैं तो वो हमें instantly दिखाई दे जाती है it means कि हम लोग past में survive नहीं कर रहे हैं हम present में survive कर रहे हैं बट अगर हम तारों की तरफ देखते हैं तो हमें ऐसा लगता है कि हम अपने past में pipping out कर रहे हैं हम अपने past में जाग रहे हैं students जो सबसे पहले origin हुआ था वो origin हुआ था सबसे पहले universe का universe की अगर हम बात करें तो universe बहुत ही vast है उसके आगे जो हमारी earth है that is just a point earth एक point है सिर्फ that is nothing universe के आगे तो यहाँ पे अलग-लग theories है earth के origin की students सबसे पहले हमको point learn करना है वो यह है कि जो universe है universe का origin कब हुआ universe का origin हुआ 20 billion years पहले 20 billion years पहले हुआ universe का origin और उसके बहुत साल बाद बहुत साल यानिकि 4.5 billion years बाद हुआ था earth का origin तो वो कैसे हुआ वो हम अब यहाँ पे पढ़ेंगे students तो सबसे पहले जो theory है वो है big bang theory देखिए यह वाले theory big bang theory big bang का मतलब क्या है big bang theory यह कहती है कि जो life originate हुई है huge explosion से originate हुई है huge explosion जैसे कि यह है एक singular explosion एक explosion हुआ और life इधर उधर बिखर गई ठीक है सबसे पहले जो earth का temperature था बहुत जादा था लेकिन उसके बाद धीरे धीरे जैसे कि explosion हुआ फैलाओ हुआ तो वो temperature cool down हो गया धीरे धीरे वो temperature originate हो गई है universe और अर्थ बट अर्थ पे life अभी भी नहीं आई है अर्थ पे life आना बाकी है इसके बहुत साल बाद अर्थ पे life आई तो जो earth पे starting में जो चीजे थी वो हमको देखनी है हम वो चीज लर्न करेंगे वैम से वैम का मतलब क्या होता है वैम का मतलब होता है water hydrogen ammonia और इनीशल अर्थ पे students कोई भी temperature कोई भी environment नहीं था इनीशल अर्थ पे ये gases थी temperature धिरे धिरे cool होने लग गया था तो क्या हुआ ultraviolet rays की वज़े से sun की ये hydrogen breakdown हो गया two parts में hydrogen और oxygen oxygen का combination हुआ methane के साथ और ammonia के साथ methane और ammonia के साथ जब ये combine हुए तो इन्होंने co2 बनाया h2o बनाया और ozone layer की formation हुई students ये बहुत ही important point है ozone layer बन गई है दिरे दिरे जो पानी है पानी का condensation होने लग गया जब पानी का water vapors का condensation हुआ तो बारिश हुई और बारिश जैसे ही हुई तो depressions बन गए अर्थ के अंदर गड़े बन गए और उन गड़ों को भरा oceans ने oceans मतलब सागर समुद्र ठीक है उसके बाद life appeared 500 million years after the formation of earth अर्थ के formation के 500 million years बाद life originate हुई अर्थ पे मतलब कि लगबग फाइव लगबग 4 billion years पहले तो students यहाँ पर अलग अलग theories हैं अलग अलग biologist की कोई कहता है कि life इस तरीके से originate हुई कोई कहता है life इस तरीके से originate हुई बहुत सारी funny theories भी हैं बहुत सारी अच्छी theories भी हैं तो अब हम इन theories को ही basically पढ़ेंगे तो सबसे पहले theory है वो है theory of penspermia यह जितनी भी theories है students यह one-one mark में आती हैं कोई भी जादा mark में theory नहीं आती है बोड़ एक्जाम के अंदर यह हमारे planets के नहीं थे astronomers इस चीज़ पर believe करते हैं उसके बाद जो दूसरी theory आए थी दूसरी theory यह कह रही है कि जो life originate हुई है life spontaneously originate हुई है it is known as theory of spontaneous generation कि life अपने आप originate हुऊ गई became or rooting matter से students यह theory तो देखो disprove होनी ही थी कोई भी इस चीज़ को नहीं मान सकता है उसके बाद एक और scientist आए जिनका नाम था Lewis special Lewis special के बारे में जितने भी बचे biology पढ़ते हैं बड़े अच्छे से चानते हैं उन्होंने कहा कि life जो आई है life आई है pre-existing life से मतलब पहले कोई life थी उससे life originate हुई इस चीज़ को करने के लिए इस चीज़ को प्रूफ करने के लिए उन्होंने एक experiment किया उन्होंने एक pre-isteralized flask लिया pre-isteralized का मतलब होता है जिसमें कोई भी infection ना हो प्योर हो इस तरह का flask लिया उस flask को open रखा उन्होंने उस flask को open रखा तो उसमें कोई भी microorganism नहीं आया उसके बाद उन्होंने yeast को रखा एक flask के अंदर और एक बार एक के अंदर तो उसका जो flask का ढखकन है उसको close कर दिया और एक बार open करके रखा तो जो flask open था उसमें microorganisms produce हो गए लेकिन जो closed था उसमें microorganisms produce नहीं हुए It proves कि microorganism microorganism co-produce करता है मतलब life से life originate हो रही है बट यह जो theory है यह theory भी बहुत ज़ादा नहीं चल पाई यह भी theory जो है वो disprove हो गई उसके बाद scientist आए operating of Russia and handling of England जिन्होंने जो यह थे लुईस पाश्चर थे जिनको हम सब बहुत मानते है इनको इनकी theory बड़े दिहान से पड़ी और उन्होंने कहा कि कहीं ना कहीं है सही बात कह रहे हैं यह बात तो है कि life pre-existing life से है यह लेकिन उन्होंने एक चीज़ और add कर दी कि भई जो life आई है वो non-living organic molecule से आई है और non-living organic molecule होते हैं RNA protein जो हमारी बड़े कपार्ट्स होते हैं हम सब को पता है इस theory को chemical evolution भी कहा गया और Millay और Stanley Millay experiment भी कहा गया यह जो question है student board exam में mostly आ जाता है 3 और 5 marks में तो इसको आपको बड़े ध्यान से पढ़ना है that's very important question और यह वो theory है जो बहुत ज़्यादा मानी गई है तो operen और helden की theory को लिया जो proof किया वो proof किया Millers ने अपने experiment के थूँ हम students directly experiment पे ही आ जाते हैं इस experiment को मैं आपको समझा देती हूँ इस diagram के थूँ देखो मिलर ने क्या किया मिलर ने एक experimental setup किया उसने एक lab के अंदर एक यह apparatus था उसका तो इसने इसने इन gases को ले लिया hydrogen हो गया water हो गया ammonia हो गया और methane हो गया initial earth का temperature कैसा था बहुत जादा था volcanoes होते थे eruptions होते थे volcanic eruptions होते थे तो उसने volcanic eruptions की जगह पे electrodes यह electrode पास किये ताकि explosion हो और यहाँ पे पानी है पानी को गरम किया गया तो water vapors बन गए क्योंकि initial earth पे water vapors प्रेजन थे यहाँ पे condenser है यह पानी यहाँ से बाहर जा रहा है यहाँ से अंदर आ रहा है यहाँ पे experiment के तुरू जो भी चीज बनी reaction से जो भी बना वो सारी चीज यहाँ से होती हुई यहाँ आएगी और जो यहाँ चीज आई जो यह मिलर था यूरे था इन्होंने देखा कि यहाँ पे जो आई है last में theory यहाँ पे last में जो product बना है that is amino acid और हम सब को पता है कि जो यह amino acid है यह हमारी life का base है हमारी body के अंदर DNA present है यह चीज हम सब जानते हैं लेकिन यहाँ पे यहाँ पे क्या था RNA मिला और RNA single stranded है यह आप सब को पता है आपने chapter 1 और 2 पड़ा है तो यहाँ पे सिर्फ amino acids ही नहीं मिले थे fats भी मिले थे बहुत सारी और चीज़े भी मिली थी तो इस RNA को एक covering मिल गई और जैसे ही RNA को covering मिली वैसे ही यह बन गया unicellular organism और unicellular organism के बाद उ दीरे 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 modification होते चले गए और multicellular organism का formation हो गया लेकिन यह experiment बड़े अच्छे से prove करता है कि जो हमारी life originate हुई है वो life originate हुई है inorganic non-living organic matter से life originate हुई है this is proved by the experiment Miller and Yuri यह चीज़ स्टुडेंट्स आपको बहुत अच्छे से learn करनी है आज की class में मैं आपको सिर्फ इतना ही बताऊंगी अगर आपको कोई doubt हो तो आप comment section में जरूर लिखें स्टुडेंट्स kindly subscribe my channel thank you have a nice day